फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल back to school में। और आज का स्टोरी है the rabbit and the tortoise, जो कि हम लोगों ने बचपन में ही सुन रखी हुई है। बहुत पुराना स्टोरी है, वो कछुआ और खरगोश की स्टोरी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। The rabbit and the tortoise, meaning क्या निकलेगा? खरगोश और कछुआ। rabbit मतलब होता है खरगोश और tortoise मतलब होता है कछुआ। देखते हैं पहला लाइन क्या है। वंस अपॉन अ टाइम, एक समय की बात है। वंस अपॉन अ टाइम, एक समय की बात है के लिए यूज किया जाता है, एक फ्रेजल है। There was a rabbit and a tortoise, एक खरगोश था और एक कछुआ। They were good friends, वे दोनों अच्छे दोस्त थे। They use to meet and play every day. Use to का हम लोग यूज करते हैं जब पास्ट में किसी हैबिट को शो करना रहता है, जैसे वो मंदिर जाया करती थी, वो स्कूल जाया करती थी, वो क्रिकेट खेला करता था, ऐसे सेंटेंसेस के लिए वो यूज करते हैं यूज टू का। तो यहाँ पे मीनिंग क्या निकलेगा? They use to meet and play every day, और रोज़ मिला करते थे और खेलते थे। The rabbit always boasted that he could run faster than the tortoise. यहाँ पे क्या मीनिंग निकलेगा? खरगोश हमेशा ये दावा करता था मैं कछुए से तेज़ दौड़ सकता हूँ। The article का यूज करते हैं और rabbit का मतलब हुआ खरगोश। ऑलवेज हमेशा के लिए किया जाता है और बोस्टेड सेकेंड फॉर्म है बोस्ट का, जिसका मतलब होता है दावा का। और डैट का मतलब बहुत सारा होता है, का, की, के, और वह भी होता है। और कुड का भी बहुत सारा यूज है, पास्ट के लिए भी होता है और प्रेजेंट के लिए भी होता है। तो पास्ट में करेंगे तो सका, सकी, और प्रेजेंट में करेंगे तो सकता है, सकती है। रन का मतलब सबको पता है, दौड़ना होता है। और फास्टर जो है ये कंपेरेटिव डिग्री है फास्ट का, जो लोग डिग्री पढ़े होंगे उनको पता होगा। आगे देखते हैं। So they decided to have a race, इसलिए वो लोग एक रेस का फैसला किए। डिसाइड का सेकंड फॉर्म है डिसाइडेड। सो का भी बहुत सारा मीनिंग होता है, इसलिए तो, तो यहाँ पे हम लोग मीनिंग, मीनिंग निकालेंगे इसलिए। और दे का मतलब हुआ वे। और हैव का भी बहुत सारा मीनिंग होता है, पास है, में है, को है, रखा है। तो हैव का मीनिंग निकालेंगे यहाँ पे रखा, और मतलब एक, रेस मतलब दौड़, इसलिए वे एक रेस रखें।
They choose a starting and finishing point. वे लोग चूज किए यानी चुने एक स्टार्टिंग पॉइंट और एक एंडिंग पॉइंट। दे मतलब वे, चूज मतलब चुनना, अ मतलब एक, स्टार्टिंग मतलब शुरू, एंड मतलब और, और फिनिशिंग मतलब ख़त्म, पॉइंट मतलब एक जगह। और आपके नॉलेज के लिए बता दूँ कि चूज की जगह पे हम लोग इलेक्ट भी यूज कर सकते हैं। इलेक्ट भी एक वर्ब है जो इसका मतलब होता है चुनना। The rabbit run really fast and soon left he tortoise far behind. इसका मीनिंग क्या निकलेगा? खरगोश सच में तेज दौड़ा और कछुए को पीछे दूर छोड़ दिया। ये भी एक पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। The article का यूज करते हैं। और rabbit मतलब आपको पता है खरगोश होता है, और रन ये सेकंड फॉर्म है। रन का तीनों फॉर्म रन रन ही होता है। और रियली मतलब होता है सच में, फास्ट मतलब तेज, एंड मतलब और, सून मतलब जल्द ही, लेफ्ट सेकंड फॉर्म है लीव का, और tortoise मतलब होता है कछुआ, फार मीन्स दूर, बिहाइंड मतलब पीछे। तो इस पूरे सेंटेंस का मीनिंग क्या निकलेगा? खरगोश सच में बहुत तेज़ दौड़ा और कछुए को बहुत पीछे छोड़ दिया। आगे देखते हैं। He thought that tortoise is too slow and he can rest for a while. पहले एक एक वर्ड का मीनिंग देख लेते हैं। ही मतलब वह, थॉट मतलब सोचा, ये थिंक का सेकंड फॉर्म है थॉट, और डैट का हम लोग यूज करते हैं का के के लिए, और tortoise मतलब कछुआ, इज मतलब है, टू मतलब भी, स्लो मतलब धीरे, एंड मतलब और, ही मतलब फिर से वह, केन मतलब सकता है, रेस्ट मतलब आराम, फॉर अ वाइल मतलब कुछ देर के लिए। तो इस सेंटेंस का पूरा मीनिंग क्या निकलेगा? उसने सोचा कि कछुआ बहुत धीरे है और वो कुछ देर के लिए आराम कर सकता है। आगे देखते हैं। So he stopped under a tree and went to sleep. Meaning देख लेते हैं पहले। सो मतलब इसलिए, ही मतलब उसने या वह दोनों होता है। स्टॉप्ड सेकेंड फॉर्म है स्टॉप का, अंडर का मीनिंग होता है नीचे, अ मतलब एक, ट्री मतलब पेड़, एंड मतलब और, वेंट मतलब गया, स्लीप मतलब सो गया। तो इस सेंटेंस का पूरा मीनिंग क्या निकलेगा? तो वह एक पेड़ के नीचे सो गया। आगे देखते हैं। Meanwhile tortoise kept walking the whole time and reached the winning point. एक एक वर्ड का मीनिंग देख लेते हैं। मीनवाइल मीन्स इसके दौरान या के दौरान के लिए यूज करते हैं। tortoise मतलब कछुआ, कीप्ट यानी रखना, वॉकिंग मतलब चलना, द आर्टिकल का यूज करते हैं। होल टाइम यानी पूरा समय या सारा समय, ऐसे सेंटेंस में अगर रहेगा तो कर सकते हैं यूज इसका। एंड मतलब और, रीच्ड सेकेंड फॉर्म है रीच का, द आर्टिकल का यूज करते हैं। विनिंग पॉइंट, विनिंग पॉइंट मतलब उन लोगों ने जो इलेक्ट किया था, जो चूज किया था विनिंग पॉइंट पे, वो कछुआ पहुंच गया। आगे देखते हैं। When the rabbit woke up he saw that tortoise has already won the race. आइए एक एक वर्ड का मीनिंग देख लेते हैं। व्हेन मीन्स कब, द आर्टिकल का यूज करते हैं। rabbit मतलब खरगोश, वोक अप मीन्स उठा, वेकअप का सेकेंड फॉर्म है वोकअप। सॉ मतलब देखना, ये भी सेकेंड फॉर्म है सी का। डैट मतलब का, के, की, tortoise मतलब कछुआ। और हैज यहाँ पे यूज किया गया है चुका है, चुकी है के लिए, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में ये यूज होता है। ऑलरेडी मीन्स पहले, ओन जो है थर्ड फॉर्म है विन का, द आर्टिकल है, रेस मतलब दौड़। इसका पूरा मीनिंग क्या निकलेगा? जब खरगोश उठा तो उसने देखा कि कछुआ ऑलरेडी रेस जीत चुका है, यानी दौड़ जीत चुका है। Moral of the story, slow and steady wins the race. इसका मीनिंग क्या होगा? धीरे और स्थिर तरीके से भी दौड़ जीत सकते हैं, यानी किसी भी चीज़ को आप जीत सकते हैं अगर धैर्य रखेंगे तो। मोरल का मीनिंग होता है सीख या सबक। सो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। We will meet again in the next video. Till then take care and bye bye.